इसके लिए हम नेक काटने वाले हैं, उसके लिए मैंने मारकल से लाइन लगा लिए हैं, और साइड में थोड़ी सी लाइन लगा लिए हैं, अब हम इसे कट करेंगे, कट करने के बाद में एक हमारा ऐसा बनेगा उसके बाद मैंने सुई में धागा पी रो लिया है अब हमें से थोड़ा सा नीचे से थोड़ा सा एक टाका लगाएंगे ताकि यह बिल्कुल भी हिले नहीं बिल्कुल भी एक ही जगे से एक ही जगे पर फिक्स रहे उसके बाद अ एपने नाप का ट लगाया है और अब हम धीरे-दीरे से सुई की हल्प से जो है से सिलना शुरू करेंगे इसे हमें जिग-जाग में नहीं करना है हमें क्रॉस करके ज़े स्टिच करना शुरू करना ताकि ये सिकुडे नहीं और उसके बास सिलने के बाद देखिए मैं इसमें म को ऐसा बनाया और आध अब हम दुबारा बनाने जा रहे हैं एक चपल विंटर्स के लिए जो की घर में यूज हो की जाती है इसके लिए हम जो सोल शॉप से हमने खरीद लिया था बहुत ही सस्टे रिट पर हमें मिल गया था और ऊपर के ऊपर का हमारा पैर कवर रहे हैं उसक बिल्कुल को पूरा लगा देना है हमें सोल के उपर और फिर फैब्रिक को सोल के साथ अटेश कर देना है एजस्ट कर लेना ताकि बिल्कुल भी यह जो है बिल्कुल अपनी पॉफेक्ट प्लेस पे ही रहे और देखिए इसके वो स्टिक करने के बाद में उपर से थोड़ा प्रेशर देना है ताकि बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए साइट से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हमें स्टैकल पीछे के साइट करदेना है और एक-एक हर जगह पे हमें स्टैपल करना है ताकि बिल्कुल पॉफेक्ट यह बन पाए और देखिए इसका final look बिल्कुल इस तरीके से होगा यह जो slippers हैं पहनने में भी बहुत ज़ादा comfortable थे और बहुत ही ज़ादा आराम दैक थे बिल्कुल warm थे बिल्कुल भी इंपार ठंडे नहीं हो रहे थे और सबसे ज़्यादा इस्पेशल बात दिये है कि ये मेरे घर में सभी को आया भी रहते हैं मेरी सिस्टर, मेरी मम्मी सबको पिट आ रहे थे अब देखिए इनका फाइनल लुक बिल्कुल ऐसा है ये बहुत ही ज़्यादा कमपर्टेबल है तो I hope you like my video